जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज का ये जो सेशन होने वाला है भाई, ये सेशन नहीं है, ये एक वो चीज आपको देके जाऊंगा कि कम टाइम में बहुत कुछ, कहते हैं ना भाई, एग्जाम निकालने के लिए बहुत सी ऐसी टिप्स होती हैं जो यदि हमें टाइम पे मिल जाए तो आप लोगों का एग्जाम निकल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो एक इन्फॉर्मेशन आपके लिए है कि कल हम लोगों का एक जीके जीएस का महादंगल होने वाला है बेटा। हम लोगों ने कोशिश की है कि केवल आपको 300 क्वेश्चन दिए जाएं और इन 300 में से आपके एग्जाम में डेफिनेट चीज़ें आ जाएं। तो कल सुबह सुबह आप लोगों को अपने इसी चैनल पे सभी को इस क्लास में आना है 25 को, यानी कि, अ, 12 पी एम पे, ठीक है। उसके अलावा ये BATCH आप लोग ज्वाइन कीजिए भाई, इसके लिए कोड मैं आपको देता हूँ डिस्काउंट के लिए ए एन आर ओ टेन, ये कोड आप लोग अप्लाई कीजिएगा, ये आपका इसके डिस्काउंट के लिए हो जाएगा, ठीक है। ये BATCH आप लोग ज्वाइन कीजिए। उसके बाद देखो आज की जो सेशन है बेटा, ये इसमें एक मेन चीज़ आपको बताता हूँ, कुछ वर्ड मैं यहाँ पे लिखता हूँ, आप लोग सभी बच्चे इनको नोट डाउन कीजिएगा। सबसे पहले लिखता हूँ मैं सिक, एस आई सी के, उसके बाद लिखता हूँ मैं aware, A W A R E, है ना, उसके बाद absolve, A B S O L V E, उसके बाद bereft, B E R E F T, then आपका हो जाएगा यहाँ पे डिप्राइव, उसके बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ consist, C O N S I S T, consist, उसके बाद एक्विट, एक्विट के बाद हो जाएगा बच्चे क्या, कॉन्विक्ट हो जाएगा, एक्विट के बाद कॉन्विक्ट, कॉन्विक्ट के बाद यदि आप लोग देखते हो यहाँ पे हो जाएगा प्रॉफिट, उसके बाद यहां पे लिखो loss, L O double S, उसके बाद <clears throat> avail, उसके बाद इंस्पाइट, ठीक है। तो जितनी भी वर्ड मैंने आपके सामने लिखे, जितनी भी वर्ब आपके सामने लिखे, चाहे वो सीक हो, चाहे एब्सोल्व हो, चाहे आपका कॉन्विक्ट हो, चाहे एक्विट हो, कंसिस्ट हो, लॉस हो या आपका इंस्पाइट हो, ये ऐसी वर्ब होती हैं जो अपने बाद में बच्चे हमेशा ही क्या लेंगे, ऑफ प्रीपोजिशन को लेंगे। इनके बाद हमेशा ऑफ का यूज कीजिए। ये आपके एच एस एस सी एग्जाम में मैक्सिमम देखोगे ये सभी वर्ड आपके एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसलिए मैंने क्या किया, इन सभी को कंबाइन किया, आप लोगों को समझाया भाई इनके साथ में हमेशा किसका यूज होता है, ऑफ का यूज होता है, ठीक है। ये एक छोटा सा सेशन था एक मिनट का, एक मिनट में आप लोगों ने बहुत सी बातें सीख लिया है। अगेन यदि आप लोग ऐसे ही कुछ वर्ड चाहते हो तो आप लोग कमेंट कीजिएगा कि ये सेशन हमें काफ़ी अच्छा लगा, अगेन आप लोग ऐसा ही सेशन लेके आइए, ठीक है। यदि आप इंग्लिश की क्लास देखना चाहते हो तो बेटा एक वोकैब का सेशन होता है, केवल 20 मिनट का सेशन होता है 9 ए एम पे इसी चैनल पे। उसके बाद, अ, 15 मॉक आपके मैंने स्टार्ट किए हुए हैं। mock test आपका डेली होता है जिसकी टाइमिंग है 11 ए एम। सभी बच्चे इन दोनों क्लासेज को ज्वाइन कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। कैसा लगा सेशन बताइएगा आपके भाई अनिल को। Thank you so much. जय हिंद।